प्रियंका चाहर चौधरी और टीना दत्ता की हुई है घर में धमासा लड़ाई चलिए आप लोगो को बताते हैं ये लेटेस अपडेट मेरे साल लास तक जुड़े रही है चानल को जुरू सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को दबाईए इस वीडियो पो लाइक कीजिए तो गर्स तीना दत्ता और प्रियंका में धमासा लड़ाई हुई है आप लोगो अरचना की लड़ाई देखने वाली है ये लड़ाई शिप्ठाप्रे के साथ अरचना की हुई पर सबसे पहले शुरुआज तीना दत्ता ने की मों लेनी से वीक की हैं जो कि दिखाई तो नहीं देरी है पर समझदार लोगों को समझग के जैसे कि मेरी दयासे लोगों पूगाई ही है अंगलिया नगदर आ रही हैं तो हमें भी बताईए जरूर कि तीना दता के बारे में आप क्या सोचते हैं यहां पर एक बार फिर से ने बहुत यह बड़ी उंगली मारी है जहां पर बहुत बड़ी लड़ाई हुई और वह भी प्रयंका के सामने प्रयंका बहुत ही ज़त कर रहे थी बहुत अच्छी तुमारी उपीनिन बहुत अच्छी है पर टीना दता को लड़ाई मोल लेनी है उंगलिया मार दे क्योंकि वह आदस से मजबूर है जहां पर प्रयंका के कहना यह है कि मैं रोटिया पताना था तवा जो है वह चूले के उपर रखा गास के उपर रखा जहां पर टीना ने पहली बार medium तवा नीचे उतार दिया मैंने फिर भी कुछ नहीं बोला दूसरी बार रखा दूसरी बार में भी टीना ने चूले से जो है यानि की गैस से जो है तबा नीचे उताते हैं दूसरी बार भी मैंने कुछ नहीं बोला तीसरी बार में रखा इसने तीसरी बार भी निकाल दिया और जो रोटी बनाना होता ह वो एक्चुली में बड़े चूले पे ही बनता है जिसमें गैस जादा आती है और सेक लगेगा रोटी को तभी रोटी अच्छी बनेगी इसको यह पता नहीं है इसके बाद जो है बहुत ही धमासा लड़ाई जो है टीना दत्ता और प्रेंका चाहर चौदरे में किचन एरिया में होती हुई नजराई यह सब बहुत ही बड़ी धमासा लड़ाई हुई है भाई टीना दत्ता जिस तरीके चे उंगलियां मारती है आप लोगों ने देखा थी जब सुंबुल की लड़ाई हुई थी सुंबुल को बोल रही थी अर्चना को बोल तुझे पता है इसको ना करती हुई दाज़त नमस्टाव